नमस्कार, Chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वैवाहिक बलात्कार अपवाद या marital rape exception की। वह इसलिए क्योंकि दिल्ली उच्च न्यायालय में IPC की धारा 375 के विरुद्ध एक याचिका दायर की गई है और IPC की धारा 375 की हम बात करें तो यह बात करता है marital rape exception की। आइए पहले हम ये जानते हैं कि marital rape exception आखिर है क्या। marital rape exception में यह जो वर्ड एक्सेप्शन है, मतलब अपवाद या छूट, इसके तहत यदि पत्नी की आयु 15 वर्ष से अधिक है तो पति द्वारा बलपूर्वक यौन संबंध बनाने को बलात्कार का अपराध नहीं माना जाता है। इसका क्या अर्थ हुआ? इसका यह अर्थ है कि यह जो शब्द अपवाद या एक्सेप्शन है, यह पति को वैवाहिक अधिकार देता है, एक ऐसा वैवाहिक अधिकार जिसमें पत्नी की सहमति हो या सहमति ना हो, वह अपनी पत्नी के साथ यौन संबंध या सेक्सुअल रिलेशन बना सकता है। और इसी अपवाद या छूट को चुनौती दी गई है दिल्ली उच्च न्यायालय में। चुनौती के लिए दायर याचिका में यह बात कही गई है कि IPC की धारा 375 अनकॉन्स्टिट्यूशनल या असंवैधानिक है, क्योंकि इसमें वैवाहिक स्थिति में महिला की सहमति अधिकार को पुरुष की तुलना में कम किया जा रहा है। इसी अपवाद या छूट को चुनौती दी गई दिल्ली उच्च न्यायालय में और उसमें यह बात कही गई कि IPC की धारा 375 की यह व्यवस्था अनकॉन्स्टिट्यूशनल या असंवैधानिक है। वह इसलिए क्योंकि एक वैवाहिक स्थिति में महिला की सहमति अधिकार को यह सेक्शन पुरुष की तुलना में कम करता है। अब अगर हम इस कानून के आधार की बात करें तो इस कानून का आधार टिका हुआ है औपनिवेशिक काल से और मुख्य रूप से यह दो अवधारणाओं पर कार्य करता है। पहली अवधारणा है कंसेंट इन परपेचुइटी, मतलब सदा के लिए सहमति। इसका अर्थ है कि विवाह में पत्नी की सहमति पति के साथ हमेशा रहती है। इसका सीधा अर्थ क्या है? इसका सीधा अर्थ यह है कि पत्नी पति की संपत्ति होती है। अब बात करते हैं दूसरी अवधारणा की। दूसरी अवधारणा है एक्सपेक्टेशन ऑफ सेक्स। इसके अंतर्गत ऐसा समझा जाता है कि एक विवाह में जो सेक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उससे महिला बंधी होती है। आखिर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि विवाह का उद्देश्य होता है संतानोत्पत्ति, यानी कि प्रोक्रिएशन।
इसलिए एक विवाह में पति का पत्नी से सेक्स एक्सपेक्टेशन पूर्ण रूप से औचित्यपूर्ण है, रीजनेबल है, और पति के इस सेक्स एक्सपेक्टेशन को उसकी पत्नी इनकार नहीं कर सकती है। तो इन दो अवधारणाओं पर यह कानून टिका हुआ है और मैंने जैसा कि पहले ही आपको कहा कि ये दोनों जो अवधारणाएं हैं वह औपनिवेशिक काल से ली गई हैं। अब हम बात करते हैं वर्तमान विधिक प्रावधानों की। वर्तमान विधिक प्रावधानों के अंतर्गत हिंदू विवाह अधिनियम 1955, मुस्लिम पर्सनल लॉ 1937 और विशेष विवाह अधिनियम 1954, इन सब में वैवाहिक बलात्कार को तलाक का आधार नहीं माना जाता है। और जैसा कि हमने पहले ही देख लिया कि IPC की धारा 375 के अंतर्गत यदि पत्नी की आयु 15 वर्ष से कम नहीं है तो पत्नी के साथ जबरदस्ती शारीरिक संबंध बलात्कार नहीं है। तो कुल मिलाकर हम यहां पर क्या देखते हैं? हम यह देखते हैं कि वर्तमान विधिक व्यवस्था के अंतर्गत वैवाहिक बलात्कार को अपराध के रूप में मान्यता नहीं दी गई है। अब हम यह देखते हैं कि वैवाहिक बलात्कार अपवाद को चुनौती देने का आखिर आधार क्या है। सबसे पहला आधार है तीन महत्वपूर्ण मामला। पहला, इंडिपेंडेंट थॉट बनाम भारत संघ। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने नाबालिग पत्नी के साथ बलात्कार को अपराध घोषित किया। दूसरा मामला, न्यायमूर्ति के एस पुट्टुस्वामी बनाम भारत संघ। हमें यह पता है कि इस मामले में निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार की संज्ञा दी गई, मतलब ये कि उसे मौलिक अधिकार के रूप में शामिल किया गया। इस निजता के अधिकार के अंतर्गत यह बात की गई है कि पत्नी का पति के साथ शारीरिक संबंध स्थापित ना करना उनका निजता का अधिकार है। और अब बात करते हैं तीसरे मामले की। तीसरा मामला है जोसेफ साइन बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। इसके अंतर्गत देखिए क्या बात की गई है। इसमें यह बात कही गई है कि विवाह महिलाओं की यौन स्वतंत्रता और उनकी पसंद के अधिकार को समाप्त नहीं कर सकता है। अब बात करते हैं दूसरे आधार की, जो संबंधित है जस्टिस वर्मा समिति से। जस्टिस वर्मा समिति जिसका गठन किया गया था दिल्ली में घटित निर्भया मामले के बाद। जस्टिस वर्मा समिति ने भी यह अनुशंसा की है कि वैवाहिक बलात्कार अपवाद को हटा दिया जाए। उन्होंने अपनी अनुशंसा में यह बात कही कि बलात्कार या यौन हिंसा के अपराध से बचने का आधार पीड़ित एवं अपराधी के बीच वैवाहिक संबंध नहीं होना चाहिए। अगर चुनौती देने के अगले आधार की हम बात करें तो उसमें यह बात कही गई है कि वैवाहिक बलात्कार अपवाद भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14, 19 और 21 का उल्लंघन है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि वैवाहिक बलात्कार अपवाद महिलाओं के समानता के अधिकार, मर्यादापूर्वक जीवन जीने का अधिकार और उनकी व्यक्तिगत स्वायत्तता के विरुद्ध है। चुनौती देने के अगर हम अगले आधार की बात करें तो उसमें यह बात कही गई है कि वैवाहिक बलात्कार अपवाद या विवाहित और गैर विवाहित महिला के बीच अंतर करता है। वह किस तरीके से? वह इस तरीके से कि अगर किसी पुरुष के द्वारा किसी महिला का बलात्कार किया जाता है तो बलात्कार संबंधी इस अपराध के लिए कानून में सजा का प्रावधान है, लेकिन ठीक इसके उलट अगर पति के द्वारा पत्नी के साथ यौन संबंधी अपराध किए जाते हैं तो उसे किसी प्रकार की सजा नहीं मिलती है। वहीं चुनौती देने का जो अगला आधार है उसमें यह बात कही गई है कि हमारे समाज में बाल विवाह का प्रचलन और लड़कियों की जबरन शादी यह एक आम बात है, और इन दोनों मामलों में, मतलब बाल विवाह का प्रचलन और लड़कियों की जबरन शादी, इन दोनों मामलों में वैवाहिक बलात्कार की संभावना काफी ज्यादा होती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात वह यह कि इंग्लैंड के उच्च सदन में, मतलब हाउस ऑफ लॉर्ड्स में वर्ष 1991 में विवाह को बराबरी के साझेदार के रूप में घोषित कर दिया गया है और पत्नी को पति की अधीनस्थ संपत्ति विचार को पूर्ण रूप से खारिज कर दिया गया। तो इसका सीधा सा अर्थ यहां पर यह है कि जिस देश के द्वारा कानून हमारे ऊपर लादा गया है, हम उस कानून को अभी तक क्यों ढो रहे हैं, हम उस कानून की शक्ल को क्यों नहीं बदल रहे हैं। अब जहां वैवाहिक बलात्कार अपराध को चुनौती देने के अपने आधार हैं, वहीं वैवाहिक बलात्कार अपवाद को अपराध घोषित नहीं किया जाए, इसके पीछे भी कुछ लोगों के द्वारा तर्क दिए जा रहे हैं। उन तर्कों को जरा सुनिए। तर्क यह है कि इससे पहले भी कई ऐसे कानून आए हैं जिन कानूनों के द्वारा महिलाओं को सशक्त करने का प्रयास किया गया, जैसे कि 498A, मतलब IPC की धारा 498A जो दहेज कानून से संबंधित है। इस कानून के दुरुपयोग के कई प्रमाण मिले हुए हैं। तो यहां पर यह बात कही जा रही है कि जिस तरीके से दहेज कानून का दुरुपयोग किया गया है, ठीक वैसे ही वैवाहिक बलात्कार अपवाद को अगर हटा दिया जाता है तो फिर यह भी एक उपकरण या यंत्र हो सकता है पति को परेशान करने का। मतलब ये कि यह पति को परेशान करने का एक साधन हो सकता है और इसका परिणाम यह हो सकता है कि इससे वैवाहिक संस्था खतरे में पड़ जाए। वहीं आगे यह बात कही गई है कि पुरुष और उसकी अपनी पत्नी के मध्य जो वैवाहिक बलात्कार है उसका कोई स्थायी सबूत या साक्ष्य नहीं मिल सकता है। वहीं आगे यह बात भी कही जा रही है कि विधि आयोग की 172वीं रिपोर्ट, जिसमें बलात्कार कानून की समीक्षा की गई है, अगर उसकी हम सिफारिशों की बात करें तो उसकी सिफारिश में वैवाहिक बलात्कार के अपराधीकरण को शामिल नहीं किया गया था।
तो इस वीडियो में हमने यह देखा कि वैवाहिक बलात्कार अपवाद क्या है। हमने यह भी देखा कि किन आधारों पर उसे चुनौती दी जा रही है, उसे असंवैधानिक कहा जा रहा है, और साथ ही साथ हमने यह भी देखा कि क्यों उसे बनाए रखने की बात की जा रही है। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए नई नई जानकारियों के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.